अहिब जी एक ओंकार सत्नाम करता पुरुख निरपा निरवेर अकाल मूरत अजोनी सैपं गुर परसाद जप आदे साच जुगादे साच है पी साच नान कहोसी पी साच डंडाओत बंदन अनकबार सर्ब कला समराथो दोलन ते राखा हो प्रभू नान को देकार हाथो तुरकी बानी आई तिन सगली चिंत मिटाई दयाल पुरख मिहरवना हार नान को साच वखना साच जी बानी मीठी अम्रत तार जिन पीती तिस मुख दुआर सत्गुर की जिस नौमत आवै सु सत्गुर माहिस मन इह बानी जो जी अह जाने तिस अंतर रवै हर नम्मा जेता जी ओपेंड साब तेरा तु अंतर जामी पुरख पगवान दासन दास कह जन नानक जेहा तु कराए है तेहा हो करीव खेयान सत्गुर ग्रीब निवाज पतत पावन पगत वच्छल किरपाने दान दीना बंदू चावर शातर तक्त के मालक दसा पाथ शाहियां की पामन जोत स्री अकाल परख वाहे ग्रुजी देपरतक सरूप राजान राजपान आनपान देवान देव उपमा महान जोगो जोग अटल साथ ग्रु स्री ग्रु ग्रंथ साहिब जी की पर्म पवित्तर हजूरी विच्छ सुबाए मान ग्रु की साथ जी निवाजी पर्म सतकार योग साध संगत जीयो वाहे ग्रुजी का खाल सा वाहे ग्रुजी की फतिह कलगी तार पाथ शा जी दी साथ जी निवाजी होई डम्द में टकसाल दे इटली विखे अस्थापत होई इस अस्थान गुर्दवारा शहीद बाबा दीप सिंग जी दे विखे काजल मरन्नों शायर विखे हफ़ता वारी दीवान वेच संगता एकत्र होयाने और इउन नाम बाणी दे लाहे प्राप्त कीते ने इस हफ़ते दे दीवान विशेश ताउरते सिरी गुरु ग्रान्थ साहिब सच्चे पात्षाजी दे संपूरंता देवसनों अते नालही दम्दमी टकसाल दे सिरजना देवसनों समरपतहान तेई सावन दा देन और इसे परकार सम्मत सतारां साउत्रेठ बिकरमी जिस दिन गुरु गोबिन संग साहिब सच्चे पात्षाजी ने दम्दमा साहिब साबों की तलवंडी विखे सिरी गुरु ग्रान्थ साहिब जी दे लखाई संपूरं करवाई ते नालही गुरु बानी दे अर्थ पड़ा के एस दिन ही अर्थां दी प्रम्परा संपरदाय जोसी दमदमी टकसाल दे रूप विच आरंब कीती सिरी गुरु ग्रंथ साहिब जी दे परंप वित्र इतिहास दे बारे कल शाम दे दिवाना विच्वी विचारा हुईया सन उना विचारा ते पंच्छी चात मार दियां लड़ीनू मैं अगी तोरंदा यतन करा जो रात गुर्दवारा सहब कल शामनू गुर्दवारा सहब संगता आया सन सो तिना ने ए विचारा सरवन कीतियां सी के अकाल पुर्खवाही गुरू दे प्रताख सरूप तान साथ गुरू नानक देव सहब जी जिनादा आपां साथे पंसो साला प्रकाश तिहाडा मना रहे हाँ आज तों साथे पंसो साल पहला कतक सुदी पूर्ण माशी सम्मत पंद्रा सो शब्वी बिकरमी सान चौदा सो अनतर इसवी नू इस संसार ते प्रगट होए राय पोई दे तलवंडी विखे सरीर का ताउरते साथ गुरू जी ने जनम लिया और तकरिबन तकरिबन सतर वजे दे सरीर का आयू दे विच आप जी ने कुल हिंदोस्तानी नहीं बलके हिंदोस्तान तों बाहर वी अनेका थावाते विचर के संसार नू साच तरमदा मारग दिखाया किर्ट करनी नाम जपना मंड शक्ना दासदाँत गुर्मख नामदान इसनान दी जुगत सत्गरू गरीबन वाद जी ने वरताई ते संसार नू लोकाई नू जोवी आप जी ने अगम्मी उपदेश बक्षश कीता उतरों आई अमरत रूब अकली बानी उचारन करके काव रूप दे विच गुरू गरीबन वाद जी ने ए उपदेश बक्षिया किवें किवें ते किथे किथे शबद सत्गरू जी ने उचारन कीते थोड़ियां जैयां बेंतियां कल कीतियां सन संपूरन ताउरते तावरन होई नहीं सकदा अमरत रूप अगमी बानी जिस दे बारे आप जी ने बचन कहे के जैसी मैं आवै खसम की बानी तैसरा करी ग्यान वे लालो जिस दे बारे बचन कीते के बानी बिरलव भी चार सी जै को गुर्मख होए इह बानी महापुर्ख की निजकरवसा होए ऐसी अम्रत रूप बाणी आप जी ने संसार नूँ बक्षश कीती बाणी उचारन करके उपदीश बक्षिया ते होर वे किरपा कीती के उस बाणी नूँ लिखती रूप दे विच्वी संबालेया सथगरु अंगत देवसाहिव सच्चे पाध्षा जी उपर बक्षश कीती गुर्ता दी दाथ बक्षी आप सथगरु नानक देवसाहिव जोती जोत समाये सथगरु अंगत देवसाहिव जी ने बाणी उचारण करके उपदीश बक्षिया ते पाई पैडा मोखा जी गुरू के उचारण की ते सलोक लिखत विच लियूंदे रहे लिख दे रहे समा अंदा है साथगुरू अमरदा सभ सच्ची पाथशा जीदा पहले साथगुरू महराज जी दी तरह आप जी ने हिंदुस्तान परविच विचर के नाम बाणी दे शटे दिते समाजिक कुरीतियानों खत्म कीता गुर्मत दे वी चार तारानों परचारया और बाणी उचारण करके उपदीश बख्षिश कीता ते आप जी दे पोत्रे पाई सांस राम जी ओ आप जी दे उचारण कीते होए अमत रूपी शबदानों लिखन दी सेवावी ने बंदे रहे यो लिखती सरूप विच पोत्रियां जेडियां सान ओ एकत्तर होईया वाहे गुरु दे प्यारे पागत जो थावा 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 ते हिंदुस्तान दे विच होए उनना दी बानी मी जो सद्गरु नानक देव साहिब जी ने इकत्तर कीती पोत्रियां वेच संचत कीती सी ओवी नाल सम्मिलत है ते सद्गरु अमरदास जी ने गुरु बानी दियां पोत्रियां नो अमोलक जान के महान तो महान जान के इना दी सामसंभाल दी उचेचे ताउर्ते जिम्मेवारी अपने वड़े स्पुत्र बाबा मोहन जी दी लाई बाबा मोहन जी दे स्पुत्तर ही अगे बाबा संसराम जी सं जो तीसरे पाथशाज दी उचारन कीती बाणी नू नाल दे नाल लेख दे रहे बाबा मोहन जी ने गुरुबाणी दिया पोथियां दा बड़े अदब सतकार दे नाल सामसमाल दा जिम्मा उठाया उए सेवा ने बहुंदे रहे महान तपसवी सन ताप भी करदे बंदगी भी करदे पोथियां दी सेवा भी करदे रहे सी ते जाद साथ गुरु अमरदास जी ने गुर्ता गदी स्री गुरु रामदास साहिब जी नू बक्षिश कीती कोल संकता ने परवार समेथ बाबा मोहरी जी समेथ गुरु अमरदास जी दा हुक्म मने या सी पर बाबा मोहन जी ने हुकम दे पालणा नहीं कीते मान में विछ ए क्याल राखके दे एक इंद्या होयां के ए रामदास जी ता मेरे तूमर में विछ भी काफी शोटे ने ते साथे कर एट टोकरी टोन दी सेवा कर दे रहे मैं इदना अगे क्यों चुका यों कुछ हंकार पामना अपने मन में चरखी सी जिस करके सद्गुरू रामदास जी दे चरना ते चुके नहीं गुरू रूप करके मत्था नहीं सी टेके आ आकी हो गए सन ते साथगुरू अमरदास जी ने बचन करदता सी मोन तूँ आफर गे है तीसरे पात्षा जी जोती जोत समाए चौथे पात्षा जी ने अमरतसर नगर वसाया जिस दा पहला नाम गुरू का चाकर खेया सी ते साथगुरू स्रीगुरू अरजन देव साहिब जी ने इस गुरू के चाकनू रामदास पूर कहके वड़े आया ते इथे साथगुरू जी दे लाए होई अमरतसरो वरतों इस शेहर दा नाम अमरतसर पया इत्थे निवास रख्या है सत्गरू रामदास सहिब जी ने पिछे बाबा मोहन जी दे चेतनू कदे शांती ना आई बहुत दुखी होए पिता सत्गरानू चेते कीता याद कीता सत्गरू जी मैं पूल गया मेरेते किरपा करो दर्शंद दारे बक्षिश करके सत्गरू अमरदास जी ने बचन कीता सी के ऐ पुत्तर मोहन जीननी निमरता ओधों तारण करनी बन दी सी ओधे नालों में दुगणी तिगणी निमरता तारण करेंगा तां गल बनेंगी सत्गरू रामदास जी दे साहिब जादे स्रीगरू अरजन देव जी गुर्ता ते शिशोबत होनगे ओ तो अड़े कूल आउनगे पूथियां लैन वास्ते उनना दे चरना ते चुकना फिर तो अनु शांती आवेगी ते असली आत्मेक अनादली प्राप्ती होवेगी ओधों तक तुसी एथे बंदगी करो ताप करो सत्बचन के आसे बाबा मोहन जी ने समा आपनी चाल चलेया स्रीगरू रामदास जी दी बाणी मी लिखती रूप फिस संभाली गई तेहुन अगे समा तान सत्गरू अरजन देव सहब सच्चे पाथशा जी दा आउंदा है स्रीगरू रामदास जी स्रीगरू अरजन देव जी नू गुरता गदी बक्षश करके जोती जोत समांदे ने पंजमे पात्षा जी ने मी जो उपदेश बक्षिया अमर्त रूप बाणी उचारन करके बक्षिया बलके सब तों वद बाणी दा उचारन सत्गुरु अरजंग देव सहिब जी ने किता और उननों लिखती रूप विचवी संबालेया उद्धर जदों तों गुर्ता गदेती दात पंचम पात्षा जी नू प्राप्त होई सी आप जी दा वड़ा प्राप्रथी चांद इरखा करदा सी वरोध करदा सी और एसे इरखा सारे दे विच ही सारा जीवन बीतिया ते प्रती चांद दा पुत्तर जो मिहरवान सी उसने मी आपने पिता वरगे चाले फड़ी रखे आपना वखरा गुरू डाम चलाउन दी असफल कोशश कीती कामजा भी नहीं सी मिली पार जीवे साथगु महराज जी दी बानी दी रचना है इस तरह बानी दी तरज ते उसे तरीके नल आपनी काव रचना करनी शुरू कीती महरवान ने ते उदे विच साथगुरा दी तरह नानक पाद दी नानक नाम दी वरतों कीती जो उस दा अधकार नहीं सी ए बानी ता तुरू अगम्मी आई है जिस दे बारे साथगुरु गریब नवाज सिरी गुरु अमरदास जी नेवी बचन काю के बानी ता गाव हु गुरु के रि बानी या सिरबानी चौथे पाधशा बचन कार दे ने साथगुर की बानी सात सात कार जान हु गुर सिखा हो हर करता आप महों कडाए पंजमें पाच्छाई दे बचना आपा सबना नू चेते ने तुरकी बाणी आई ते सगली चेंते मिटाई एता तुरों आई है ते वाहिगरू दे परताख रूप सत्कुरादे मुखतों पर गट होई है मिहरवान दियां आपनियां कच करण रड़ चनावा ने दिमाग ते जोरपा के लिखी होई कवता है ते उसन बाणी दी बराबरी देन दा यतन करदियां हो यां उदे विच नानक नाम दी नजाइज ताउर ते वरतों कीती है जदो सत्कुरादे कौल एगल आई है एक हैल करके के सच्ची बाणी विच कच्ची बाणी दा रड़ा ना पवे ते नाल ही अगों बाणी ने ही कौम दी अगभाई करणी है गुरू सुरूप होके सुमची कौम नो अगभाई देनी है साथगरू अरजन देव जी ने उद्द्म उपराला कीता सी के सारी बाणी जेड़ी ये पंजास रूपां दी एक जगा ते 71 कीती जावे एदे वास्ते साथ गुरू सच्च पाथशा जी ने थावा थावा ते ए सुने हे ए लिखती हुकम नामे मी पे जे के जिना जिना गुरू प्रेमिया दे कोल साथ गुरू जी दे उचारन कीते कोई शब्द लिखती रूप विचसंबाले हुए ने ओ इना शब्दानू लेके साथ दे कोल गुरू की नगरी विखे आवे पाई साथ पाई पैडा जी होरानू साथ गुरू जी ने शिवनाब राजे दी नगरी संगला दीप जिसनू अज आपा स्री लंका दी नाम नल याद कर देया उथू उचारन कीती प्रान संगली पुथी वी साथ गुरू नानक देव साथ जी दी उचेचे तौरते लैन वास्ते पे जया सी साथ गुरू ने पता है के पहले साथ गुरू दी बाणी जेडी है गोईलवाल साथ विखे साथे मामा जी बाबा मोहन जी को लसंबी हुई है ओ पुथिया उत्वो लें दिया जान एक हियाल करके के कौन पुथिया लेके आवे पाई साथ पाई गुर्दास जी पहला गए साथ गोईलवाल साथ पुथिया लेंड लई पर बाबा मोहन जी नू अवाजा मारिया उनना दी समध दी ना सी खुली वापस मुड़ना पिया क्योंके तीसरे पाध्षाई ने ए बचन कीता सी के गुरु अरजन देव जी तो बिना पूथिया हो और किसे नू नहीं देनिया जदों पाई साथ पाई गुर्दास जी वापस मुड़े ने ता उपरांत बाबा बुड़ा साथ जी गए उनना ने में बठेरा दर्वाजा खड़काया अवाजा मारियां पर गलना बढ़नी ते आखर क्योंके प्राणे चूथी वाड़े दर्वाजे होया करदे सान ओ चूथी उखार के दर्वाजा ही उखार देता ते अंदर बैठे बाबा मोहन जी नू हलो नन लग पैसन के इना दी समादी नू खोलिया जावे उद्रों बाबा मोहरी जी आयते उना ने बाबा जी नू वरजया हाथ जोड बेंती कीती बाबा जी तुसीं गुरू करदे प्रातन सबना लालों सतकार जोग सेखो प्रा मोहन जी दा सुबा आजरा करड़ा है शोटा वड़ा नी वीख दे ऐसा ना होवे के एउं जबर दस्ती समादी खोली जानते हूं कोई कोड़ा बचन करदेन सु आप जी इस तरह ना करो बाबा बुड़ा सहीब जी वी वापस परते हुन खोद साथगरू अरधन देव सहीब सच्चे पात्षाजी गोईदवाल सहीब विखे आई सन ते चुबारा सहीब दी जेड़ी बारली गली है उथे हेठा बैठके तंबूरा साज आपने पवित्तर हस्त कमला विच लएके साथगरू माराई ने उथे अमरत रूप गुरबानी दा शब्द उचारन करके बाबा मोहन जी नू साद लाउनी अरंब कीती सी जिस विच असल रूप विचता अकाल पुर वाही गुरू दी उस्तत कीती है उस प्रभू प्रमात्मा नो मोहन केके मननो मोहलाई वाला केके सिफट वाही गुरू दी है ते नाल ही मोहन बाबा मोहन जी दा नाम मी है गौडी रागदा शब्द मोहन तेरे उचे मंदर महल अपारा मोहन तेरे सोहन दौार जी यो संत तरम साला ये शब्द गाविया उचारन कीता और एदे नाल ऐसी खेच बाबा मोहन जी दे मननों पाई के यो ना दी समधी खुली सी यो खिड़की राही ताकी राही बारनों तक्या दूसरा पज़ शब्द उचारन कीता तीसरा भी उचारे या बाबा मोहन जी यो ओ पोथियां लेके आप जी दे सन मुखा आजर हुए पहला पामे के कवड़े बचन मी कए सन अपर ओ बचन केवल परखवाले सन जदो कवड़े बचना दा सत्गरु अरजन देव जी दे मन ते कोई असर ना सी होया बाबा मोहन जी पोथियां लेके हेठा उत्र आये सन ते गुरू कर दी अमान्त गुरू के हवाले कीती सी आउंदेयां वेख के एकता पोथियां दा सतकार ते एक मरजादा प्रशोत्म सत्गरू जी एक ह्याल करके के बाबा मोहन जी साध्डे वड़े हान साध्डे मामा जी हान क्योंके सके मामा जी लगदेने साध्गुरू अर्जन देव जी दे वड़ेयां दा सतकार करन वास्ते साध्गुरू अर्जन देव साहब जी उठे पर बाबा मोहण जी ने पोथियां सपूर्द करके आप जी दे चर्ण पकड लए के एसे वड़पोने ने ता पहला मेरा एहाल कीता है के चेतनु शांती नहीं सी आई होन मैंनो आपना मामा समझ के नहीं बलके गुरू का सिख समझ के आप जी दे चर्णा दादास समझ के मेरे ते किरपा करो चौथा पाद तदों शब्द दा साथगरू गरीब नवाद जी ने उचारन कीता सी पोथियां लएके सुन्दर पाल की साहिब विच सुभाय मान करके और यों गुर सिखा दे मुड्यां ते पाल की चुका के आप हाथ विच चार दी सेवा ने बहुंदिया होया नंगे चरणी पैदल चलके साथगरू जी ने गौइंद वाल साहिब तों खडूर साहिब हुंदिया होया अमर्त सार साहिब वाल नो चले पाय सं रस्तेदाती आसवी बहुत लंबेरा है मैं उस पासे ना जामा अमर्त सरोवर दे कनारे पहुंचे आज जदो वसी सच खंट स्री हरम अंदर साहिब जी दे दर्शन दी दार करने जान देया तां दुख पंजने बेर साहिब दे नेड़े जो थड़ा साहिब बढ़िया हुए है इस दा माम 68 का आठ तीर थवी है उथे अपन संग मरमर दे बढ़िये एक पाल की दे दर्शन कर देया ओ अस्तान है ओ टकाना है पाल की तां बढ़िया है उथे के उस अस्तान ते सत्गरु ग्रीबिन वाद जी ने ओ पोथियां बाली पाल की दा उतारा कीता सी संद्या जे वकत सत्गरु सच्चे पात्षा जे पोथियां लेके एथे पहुंचे ने थड़ा सहब ते उस अस्तान ते पाल की दा उतारा कीता सारी रात शब्द कीर्तन हुंदा रेया चाओर दी सेवा हुंदी रही अमर्त वेले दा समा होया दिवान सजया आसा की वार्दे कीर्तन दी संपूरंत उपरंत इना पोथियां दे सद्गुरु ग्रीबिन वाद जी ने प्रकाश करके दर्शिंद दारे कीते बानी दे शब्द पड़े ते अनांद वेच आके आप जी ने एक शब्द उचारन कीता सी हम तन्वांत पागठ सचनाई हर कुन गावे सैज सुभाए रहाओ प्यू दादे का खोड ठाख जाना ता मेरे मन पयान दाना रतनलाल जाका कशूना मूल परे पंडार अखूट अतौल खावह खर्चेर आलमल पाई तोटना आवेवद दो जाई कहनानक जिस मस्तक लेख लखाए सोईत खजाने लायार लाई यो महराई ने इस शब्द उचारन कीता इस तो उपरान तो होन अमरत रोप गुरबाणी नो लिखन दा उपराला साथगरू जी अराम बकारन लगे ने सारा परबंद कीता गया कागज सियाही कलमा वगारा दा एकात था साथगरू गरीब नवाद जी ने पालनी चाहे क्योंके स्रीहरमंदर ता संकता दा तांता लगाई रहिंदे बड़ी गिनती वेच संकता दरशन्द दारियां वास्ते अंदियाने स्रीहरमंदर सहीब जीतों कुछ दूरी उपर एक कुजरती तला होजआ बनिया होए है साथगुरु गरीब नवाद जी ने ओ जगा पसंद कीती बेरियां दा संगना चोंड सी ओस तलादी सफाई करवा के उन उस रोवर दा रूप दिता ते अपनी मबारक रसना तो उस दा नाम राम सर रखेया उस पर थाईवी शब्द उचारिया के नित प्रतना आमन राम सर की जाए चोल महारा सहर यम्रत पी जाए ओर राम सर सरोवर बना के बेरियां दे चोंड विच जगा साथ करवा के उस राम सर सरोवर दे किनारे ते गुरु गरीब नवाद जी ने तंबू लगवाया और यहां गुर सिखा नो हुकम कर देता के अमरत वेले सरी हर मंदर सहीब जी दे दिवान तो उपरांत पाई आपा इस तंबू विच आवाँगे सार यहां संकता नो रोकिया जावे कोई तंबू अंदर प्रवेश ना करे एक पाई सह पाई गुरदास जी नो सत्गरू महराई ने सेवा बक्षी कि तुसी बाणी लिखन दी सेवा करोगे असी लिखा मांगे तुसी लिखोगे यहों केवल पाई गुरदास जी नो तंबू विच आउन दिया गया है बाबा बिदी चंद जी हो रही ही ते होर गुरू के मुखी गुरसिख ओ पैरे दी सेवा न बहुंदे ने नाल ही सारी समगरी तंबू विच पचाउन दा प्रबंद कर दे ने सत्गरू स्री गुरू अरजन देव सहीब सच्चे पाथशा जी ने बाणी लखाउनी अरब कीती पाई गुर्दास जी लिखन लगे यो लम्मा समा एक आरज चलेया है सब तो पहला ओस वेले दा जो परचलत नितनेम सी स्री जापजी साहिब रहरास सहिब जी दे पांच शबद ते सोहला बाणी जो सच्च गुरू माराज दे पहले तेने शबद सन पहले पाथशा जी दे दो शबद सच्च गुरू अरजन देव जी ने जोडे ए बाणियां लिखवा के फिर अगों राग बद बाणी लखाउनी अरंब कीती सिरी रागतों लेके प्रबाती राग तक तीहां रागां वेच सारी बाणी पगत बाणी समेथ सथग्रू गुरीब नवाज जी ने बड़े करम बद तरीके देना लखवाई पाई गुरुदास जी ने लिखी एतिहास दी वारता लम्मी है मैं संखेप विच बेंती कर रहे हैं ताकि समेथे विच मैं आपने पर करणनों पूर्यां कर सका तीहां रागां तो उपरां तो थोड़ी जगा शड़के साथ गुरु गुरी बनवाद जी ने फर अगली बानी लखाउनी रंब कीती है कांशी तो चलके पंड़त हरी लाल ते कृशनलाल आये ने जिनादे दादे गोपाल दातनों साथ गुरु नानक देव जी ने कांशी विच पंच के ओदा विद्यादा मान हंकार तोड़के संस्क्रित अखरांदे विच गुरु गुरी बनवाद जी ने बानी सैस किरती उचारण करके उपदेश बक्षिया सी गुरु के ओचार शबद हरी लाल कृशनलाल होरी लेके आये माहराई ने ओ दर्ज कीते ते ओना दे बेंती करनतों के इसे ही तर्ज वेच किरपा करके माहराज आप जी सान्नू उपदेश बक्षो स्लोक सैस करती महाला पंजबा पंजबे पाथशा ने उचारन कीते इथे एवी बेंती करदा जावा के रामसर वाड़े ओस स्थानते ही साथगरू जी ने अमरत बाणी सुखमनी सहब दा संपूरन उचारन कीता सी यों सैस करती सलोकां तों उपरांत फिर पंजबे पाथशा जी दिया बाणिया फुनहे अते चाओ बोले इना तों उपरांत फिर पगत कबीर जी दे सलोक पगत फरीद जी दे सलोक फिर इयों पटावलनों जो गुरू की उस्त तो उचारन कीती गई है पंजब पाथशा हादी सिफ्त सलादे विच पटादे उचारन कीते हुए सवई तों उपरांत जेडे सलोक बाकी दर्ज करनों अजे बाकी रहगे सन उननों सलोक जेडा सरलेख सी सलोक वारांते वधीक दा नाम दिता गया वारांते वधीक तों पाव के वारांतों वधे होई सलोक ओ सद्गरू गरीब नवाजी ने दर्ज कीते सज्जन सचा पात साहो सिरसाहा दैसाहो जिस पास बहठिया सोहिया सब दादावे साहो इत्थों तक सम्पूरंता करके सलोक वारां ते वदीक दी जगा खाली शड़ सद्ग्रु ग्रीब नवा सचे पाच्छा ने अगे मुंदामनी ते सलोक महला पंजबा उचारन कीते उपरां तरागा दी बेंती नू मन के राग माला उचारन कीती उना दे पले वास्ते यो सम्पूरं स्री ग्रु ग्रंत साहब दे सरूप दी त्यारी होई लहार दे बजार दे विच्छा जिल्द बंदन वास्ते सद्ग्रु सचे पाच्छा ने पाई बंदो जी नू पेजिया ते पाई बंदो जी ने एड़ा वड़ा उपकार कीता के रस्ते विच जान देया जान देया एस स्रूप तो एक उतारा होर कर लिया ते ओस उतारे दे विच इतिहास विचों जनम साखी दे विचों लेके कोज शब्द होर वी नाल सम्मिल्द कर देते दोहां सुरूपा दी जल्द बना के पाई बन्नो जी गुरू के हजूरी विच लेके आए पाई बन्नों जी दी ये सकादनातों सद्ग्रो जी प्रसान होए मौध बक्षा कीतियां पर नाल ही बचन कीता के जिन्नी बाणी आपां दर्ज कीती है एदे विच वद्धा काटा करन्दा किसे नू अदकार नहीं नामें स्रूप विच होर बाणी उचारन करांगे ओदेली जगा शड़ी है दस्वें जामें विच ए बाणी आपा नामें पात्षा जी दी दर्ज करांगे होर कोई भी सिख आपने वल्लों कोई शबद ता की कोई एक लाग करना अखर इत्याद कर देवी वाद काट करन्दा अदकारी नहीं ए सत्गरु जी ने परपाक करड़ा हुकम कर देता रामसर सहब दे अस्थान तो सत्गरु ग्रीब नवाद जी आपने पवितर सीस उपर सत्गरु जी दा सुरूप लेके और बाबा बुड़ा सहब जी नो चाओरडी सेवा बक्षिश करके एक पारी नगर कीवतन एक जलूस दी शकल दे वेच शानो शौकत दे नाल स्री हरम अंदर सहब विखे पहुंचे सी ते पादरों सुदी एकम सम्मत 1618 बिकरमी नो साच खंड स्री हरम अंदर सहब जी अंदर स्री गुरु गरंट सहब जी दे इस्तियार होई परंप वितर सुरूप दा पहली वेर परकाश कीता गया एद हारा स्री गुरु गरंट सहब दे पहले परकाश दिवस दे नामते मनाया जान दा बाबा बुड़ा सहीब जी मुए सेवा प्रापत होई और पहला हुकम लामा आया सी सुही महला पंजवा संता के कारद आप खलोया हर कम करामन आया राम तर्त सुहावी ताल सुहावा विच अम्रत जल्शाया राम यो प्रत्म प्रकास स्रीहर्मंदरँ सहीब जी अंदर स्रीग्रु गरंदरणथ सहीदा होया सिरीहर्मंदरँ सहीदे दर्शनी डिोड़ी दे गेटतों बार वार सद्गरु जी दा अपना निवास स्थान सी जिसनो गुरु की कोछडी केंदे सान सद्कार्नल कोछडी सहब भी केंदे सान और फिर संकता अज उसनो कोठा सहब दे नामना जाद कर दिये ओथे सद्गरु अरजन देव सहब जी आप रत्री विश्राम करिया कर दे सान ओथे पलंगे उपर रात वेले सद्गरु स्रीगरु गरंत सहब दे सुखासन महराई ने करवाया ते आप उस पलंगे दे हेठां तरती ते चादरविशा के पूम आसन ही महराई ने कीता ए प्रमपरा ओदों तो सद्गरु ने पकी ही जेडी सी ए अपना लई सु इस परकार स्रीगरु गरंत सहब जी दा बहुत वड़ा अदब सत्कार पंचम पाच्छाई ने आप कीता सिखा दे पुशन तों के महराई गुरता दे मालकता आप जी खुद हो आप जी नू सत्कार्दा इना उचेज करंदी की लोड है एदे विच की पेद है तामहराई ने बचन की तेसी गुर सिखो स्री गुर केर स्रीर जो सब थान समय सब नादर से है गरंतर दा गुर का इह जाननों उत्तम है सदकाल रहे है मेरो स्रूप दे जाते है दीरग साहिब जान अदायब का है पुजह चंदन के सर को कास तूप तुखाय सो फूल चड़ा है गुर सिखो ऐ जेड़ा सादा स्रीर करूप है ना सारिया थाना ते सारिया समया विच एदे दर्शन संबव नहीं पर समय आवेगा कि स्रीग्रू ग्रंथ सहब जी दे दर्शन कुल संसार दे विच होनगे हर वक्त हर जगा ग्रू के दर्शन जोने एपराप्त हो सकनगे दूसरी गल सादा स्रीर करूप सदा कायम रहन वाला नहीं स्रीगरु गरंथ साहब जी जोगो जोग अटाल कायम रहेंगे इसलिए साथे स्रीर करूप नारों स्रीगरु गरंथ साहब जी दी बहुती वड़ी महांता है इना नो आपने मालक जान के पूजा करनी तू पतखाओ के सरशड को और इसे परकार तरा तरा दे नाल स्रीगरु गरंथ साहब दा अद्ब सतकार करो ये सिख्या पंचम पादशाई ने आप दिती है समा आपनी चाल चले है मेरी पिरिदे मालक साथगरु स्रीगरु हरको बिन साहब सच्चो पादशाजी गुर्ता दे संजासन ते सुभाय मान होए ओदो आप जी ने नौ वारा दे नाल तुना शामल कीतियाने और प्रातन चली आरी प्रंप्रा दे मताबक स्री हर्मंदर साहब जी विच तखत उपर स्रीगरु गरंथ साहब दे सुभादा परकाशी उंदा रहा साथगरु जी आप स्री हर्मंदर साहब अंदर कदे संगासन लाके नहीं सी बीठे अकाल तखत दी सरजना करके शेमे पाध्षा ओथे तखते सो भाय मान हुं दे रहे ने ते यूं जिते जिते भी साथगरु जी जन दे रहे गुरबाणी दे अदब सतकार दी प्रेरना ते सिख्या दिन दे रहे सत्वे पाध्षा जी ने ता इत्वों तक बचन कीते संगे जिन पै अदब ना बाणी ता रहा जान हों सो सिख नहीं हमारा जिसने बाड़ी दा अदब सतकार नहीं कीता ओ साड़ा सेखी नहीं ए सत्गुरु माराज सत्वें पाथशाई दे बचन ने अठ्वें पाथशाई जी नेवी जोती जोत समानतों पहला पविखत दास दिता से के गुरु गरंथ साहिब सब केरा जो हमरो चहे दर्शन हेरा सो शर्दा तर हेरन करे पापन गन कोता तशन हरे सो यो सरी गुरु गरंथ साहिब जी दा वशेश अदब सतकार साथ गुरु सहबान आप कर दे रहे ने नावे पाथशाई दा समा है गुरु गरीब नवाज जी ने वराग में बाणी उचारन कीती और ओना उचारन कीती हुई गुरु की बाणी दे शबदानों लिखती रूप विच संबालियावी गया दसम पाथशाई दा समा जदों आउंदा है आपा जान दे हां के नावे पाथशाई दी शहादतों उपरांत दसम पाथशाई जी ने जुलम वरोद खंडा खड़काउना अराम कीता है ज्यादा समा जेडा सी जंगा जुद्दां विच बीतिया पावे के साथगरू नानिक देव साहब दी उत्म विचार तारा दे प्रसार प्रचार विच कोई कमी नहीं आई सगों वदा ही होया सी ते होन महावल बनदा है स्रीगरू गुरंत साहब दे सुरूप दी मुड़तों संपादना कीते जानदा अनानदपुर साहब जी दी पावन पवित्तर तरती है गुरसिख संगतां बड़े प्रेमनाल अमरत रूप गुरबाणी पड़ दियाने पांज बाणिया दा नितनेम खालसा पंथ दी सरजनातों उपरांत साथगरू जी ने गुरसिख दा अमरत वेले दा परपाक ताउरते बख्षे है जाप जी साहब जाप साहब सवये चौप अनाद साहब इना पांज बाणिया दा अमरत वेले इशनान उपरांत हर गुरू का सिख जरूरी ताउरते पाठ करे शामनो सूरज डुबन दे वक्तर हरास साहब जी दा पाठ रात नो सौन लगया सुहला बाणि दा पाठ करना ए गुरू माराई ने कड़तों काटमर जादा परपाक किती है ए देतों इलावा गुरू बाणि दिया प्रेमी संगता दा जो पांज गरंथी दा नेतनियम है ओ दे विच जो बाणिया शामल ने बारह हमाहा माज महला पंजबा सुहमनी साहिब आसा की वार और इसे परकार दखनी ओंकार सिद गोस्ट बामन अखरी इतियाद का बाणिया पंज गरंथी दे विच सम्मिलत ने रोजाना दी तरह अमरत वेले साथ गुरू सच्च पाथशा स्री गुरू गोबिन सिंग साहिब जी आपने महला दे विखे अमरत वेले दे इशनान उपरंत सिम्रण अबे आस विच बंदगी विच जुड़े होएने उद्र गुरू के सिख भी अमरत वेले शनान करके बाणि पढ़ रहेने एक गुरू का प्यारा सिख रोज दी तरह बाणि पढ़न विच लीन होया मन विच बड़ा प्रेम है पांच बाणियाँ दा नितनेम कीताया को पांच गरंथी दा पाठ करना अराम कीताया ज़दों बाणि पढ़ दें पढ़ अप्रेम विच ग्रू का सिख बाणी पढ़ रहे होगा विच एकागर्चत होके सुन लग पढ़ेने जदो होन ए बाणी दखणी ओवन कारदा पाठ अरंबे आए इस दे विच पंगती यहंदी यह करते की मित करता जाने कै जाने गुर सूरा ते गुर सिख जिवी के आजवी आपा वेख दें आ कईया दा सुबा है के दुलामादा उचारनों सहीने करदे करे दी जगा ते करे पड़ जाना देखे दी जगा ते देखे पड़ जाना यह बहुती अनगैल दी याजवी साटे विच जेडी है ओ देखन विच आउंदी है पाठ सी कै जाने गुर सूरा पर गुर सिख ने कै दी जगा ते के पड़े आके जाने गुर सूरा जदों दसम पाज़ाई ने सरवन कीता ओथों उच्ची अवाज लगाई गुर सिखा गुरू की बाणी सोध के पर शोध पाड़ पर प्रेम में चमगन होए गुर सिखनों ओवाज जेड़ी सी उन्हें ख्याल ना कीता दो तिन अवाजा मारंतों में जदों सिखने ख्याल ना कीता आपने प्रेम में चमगन बाणी पड़ी गया साथ गुरू जने हजूरी सेवादारनों पे जाके इन उच पेड़ा मार एत्थों उठा के पसे बठा देओ गुर सिख गया गुरू के हुकमदी तामील कीती बाणी पड़ रहे ओ सिखनों चंटा रसीद कीता उठा उठा उठाया ते दूर जाके बठा देता रोस्दा प्रेया होया सिख कलगी तर पादशाइदे सजे हुए दीवान मिच आया हाथ जोड बेंती कीती महराज बाणी पड़ देया मार पैनी एता तो अड़े डेवडी दारने में इनू चुपेडा मारियाने महराज बचन कर लगे सिंगा तैनू एक दो बजियां चुपेडा दा ता बड़ा दुख होया मन विच रोस्वी आया तो उसाठे आंग तोड रहे हैं साठे आंग पे आम रोरदास हैं सानू ना कोई दर्द होया कोई दुख ना आया साथगरू जी दा एहरा नी जनक बचन जदो सुनिया से खहरान होया कोई मठाटे लावी पे आते हाथ जोड़के बेंती कीती माराज मेठों की अवग्या हो गई माराज ने पंगती पड़ी करते की मित करता जाना इस पंगती दा पाठ करके सुना होन क्योंके गल्त उचारन रसना ते पक्या होया सी सेखने एथे भी कै जाने दी जगाते की जाने पड़ेया ते होन साथगरू ने समझाया गुर सिखा देख थोड़ी जी गल्ती है वेखन सुनने विच पर गल्ती बड़ी वड़ी अर्था विच तबदीली ते अर्थ दा अनर्थ बिल्कुल उल्ट अर्थ हो जान दे कै दा अर्थ है जान ते कै दा अर्थ है की करते की मित करता जाने कै जाने गुर सूरा ईधा पाफ एक करते अकाल पुर्खग दी मितमर जादा वयदा वड़या नूँ करता पुर्ख वाही ग्रु जानदा है ते जान ओस पर मातमा दा सुरूप जो गुरु सूर मा है ओ जानदा है क्योंके गुर परमेशर एको जान, गुरु ते परमेशर एक कोई ने वाही गुरू दी मितमर जादा नू वाही गुरू जान दा ते जान साथ गुरू जी जान देने होर नहीं कोई जान दा जेड़ा तू पढ़िया के के जाने गुर सूरा एदा मतलब ए बन गया के वाही गुरू दी वडियाई नू वाही गुरू जानदा है गुरू की जानदा है की जानदा दा मतलब के कुछ नहीं जानदा जे गुरू नहीं जानदा दे गुरू सिखनू की ग्यान देवेगा की सोजी करावेगा इसलए माराई ने बचन कीते सिखाओ सुनो सीह एह मेरी बानी पढ़ो शुद्ध गुर केरी लगा मात्रादा ख्याल रहके गुरू की बानी शुद्ध पढ़िया करो सिंग ने खिमा मंगी पुल बक्षाई मुखा वेह के उसे वक्त ही पाई दया संग दी इतियादक मुखी गुर सिख गुर चरना विच बेंती कर देने साथ गुरू जी संसारक जीव आपा थोड़ी मतवाले हाँ पुल्वन हा रहा गुरू बानी दे गोहज पामानू अर्थानू समझ नहीं सकदे जान नहीं सकदे माराज ऐसा कोई उद्धम प्राला आप जी पंथ ते किरपा करो के शुद्ध अमरत रूप गुरू बानी दे पाठ दी संथिया करवाओ बानी दे अर्थ पड़ाओ तांके अर्थ वी चारगी सान नू समझ पवे गुर्बानी दे शुद्ध उचारन तो आपा जानू हो सकीए ते गुरू की बानी दा पाठ सुद्ध कर सकीए साथ गुर्ण ने बचन कीता खालसा जी जेहुन एक आर्थ अरंब कर लए ये नेपरे नहीं चड़ेगा क्योंके जंगा जुद्ध ना समा है जदोए ना जंगा जुद्ध ना तो वेले होई तां एक आर्थ जरूर बर जरूर करेंगे साथ बचन कीया सिंगा ने समा आया अनांदपुर साहिब जीनू की रापे आ साथ गुरू गुर्ण नवाद जीने लम्मे के रेतों बाद अनांदपुर साहिब नू शड़ेया सरसा नदी कनारे दा जंग परवार विशोडा और चमकार वेच वड़े साहिब जादियां ते गुरू के प्यारयां समेथ सिंगां दी शहीद दी सरहंद वेच माता जी दी ते शोटे साहिब जादियां दी शहादत गुरू ग्रीब नवाद जी दा आप माच्छी वाड़े दी तर्ती ते पहुंचना और फिर ओथों नभी खाँ गनी खाँ नू सेवा बक्षिश कर देयां ओच दे पीर बनके आलम गीर विखे आउना एथों पाई नगाई या सिंद दा पेटा कीता होया कोडा ओदे उपर सवार होके मालवे दी तर्ती नू पाग लउने और फाउं पर फाउं धूदिया होया खिदराने दी ताबदा जंग ते ओथे शहीद होन वारे सिंद नू मुक्ते कहके ते ओश ताब नू मुक्त सारदा नाम दे के सारे कौत कर देया होया जदो सथगरू जी तलवंडी साबो विखे पहुंचे संद जो के डले चौदरी दी मलकीत तरती है एथे पहुंचके सतकुरा ने जांगदा कमर कसा खोले है सिंगा ने देख लिया के जंगी कमर कसा सतकुरा खोल दिता है एदे तुम पाव के हुन अगां कोई जांग नहीं होवेगा समा पाके फिर सिंगा ने ओ बचन माराई नुचता रहा माराज आप जी दा बचन सी के जंगा जुदा तो वेले हो के बाणी दे अर्थ परामागे संत्या करामागे किरपा करो माराई ने बचन कीता के जो सरी गुरु अरजन देव सहब जी ने पाई गुर्दास दिन लखारी लाके स्री गुरु ग्रान साहब दा सुरूप लिखाया सी ओ तीर मलिया दे कोल करतार पर विखेया जलंदर नेड़े दुआबे दे वेच जाओ ओ सुरूप लेके आओ नाले ओदे विच नामे पाच्छाई दी बानी दर्ज कर देवागे नाले तुआ नू अर्थ पड़ावागे सिंग आये पच्ची सिंग पे जेसं सत्गुरा ने करतार पर विखे पहुंचे पर अगों इर्खा विच सड़े होती दुआ ने सुरूप देन तों इनकार कीता नाले ही तना मारिया के जे गुरू गोबिन सिंग उसे गद्दी दे मालक ने ओही रूप ने ता अपने कोड़ों नमा उचारन करके बना लेन नमा लेखलेन साथे कोड़ों वड्यादी बक्षश्टियों खोंदेने सिंगा जाके ए गल दसम पात्षा जिनूं दसी पामे के ओस्वेले पाई बन्दो जी वाले सुरूप तों होर अनेका उतारे हो चुके सान पर जे गुरू गरीब द्वास सचे पात्षा जी कंठों उचारन करके नाल खवंदे ता कोई शंका रह जाना से सिखा विचे के शायद गुरू पूरन नहीं एसले साथगुरू सचे पात्षा जी ने ए उदम प्राला अरंबिया सारी त्यारी करवाई बाबा दीप संच साहिब जी ने साथगुरू महराई ने बचन कीता के स्रीगुरू गरंत साहिब दास रूप लिखन वास्ते जो समगरी चाही दिया कागज सियाही कलम दवात इतियाद के जो कुछ भी है ए प्रबान दी सारी सेवा तुसा करनी है बाबा जी ने बड़ी तात परतानल ए सेवा नो संभा लिया प्रबान्द कीता और पाई साहिब पाई मनी संच जी नो साथगुरू गरीब नवाज ने बचन कीता असी बाणी लिखवा मांगे पाई गुर्दास दी वाडी सेवा तुसी सबादनी है तुसी लिखनी है पाई मनी संच जी कैन लगे साथगुरू जी कि में लिख सकांगा समरथा नहीं मारा इने बचन कीता के अगमी कलम चलेगी साथगुरू आप पी किरपा करनेगे सो ओस वक्त साथगुरू सच्चे पादशाई ने तंबू लगवाया पहरेदार खड़े कीते के किसे नो अंदर आउन दी आग्या ना दिती जावे बाबा दीब संच जी कागज़दा परबंद कर देने कलम सियाही दवात इतियादकदा परबंद कर देने पाई सहब पाई मनी सिंग जी लिखन वास्ते बैठे ने कलगी तर पादशाजी अपनी रसनातों उचारन करके लिखवाण वास्ते शोबत होए ने एक ओवन कारतों बाणी लखावनी रम कीती पहले देन जपजी साहब और इसे परकार सोदर दे पंच शबदा दे नाल नाल चार अगले शबद जड़े सो पुरुख वाले ने एवी सत्कुराने सम्मिलत कीते दसमे पादशाजी ने और नाल ही कीरतन सोहिला पहले देन ए बाणी लिखी गई साथगरु जी देन दे दूसरे पहर ए बाणी लिखाउनी अरंब करिया कर दे सी दपहर दे विश्रामतो बाद शाम वेले बाणी दे अर्थ करके सणूंदे कत्तक सुधी पूरन माच्शी सम्मत सतारां सो बाठ बिकरमी साथगरु नानक देव जी दा प्रकाश दे हारे दा देवस एस दिन ए महान कार्ज अरंब होया हर रोज दा एक करम बढ़ेया सजे दिवान दी समापती उपरांत साथगरु जी पाई मनी सिंग जी नू नाल लेके तंबू वेच जान दे हर रोज नविया कलमा करके बाबा दीब सिंग जी तंबू दे वेच पहुचाऊंदे और साथगरु जी लिखाऊंदे बाणी पाई मनी सिंग जी लिख दे जिन्नी बाणी लिखी जान दे शाम दे वक्त सजे दिवान वेच साथगरु गरीब नवाज जी ओस बाणी दी कथा आपने मुखार बिंदतों कर दे आप अर्थ प्राया कर दे संग नौ महीने नौ दिन लगातार ए महान कारज चले है नौ महीने नौ दिन नौ कडिया नौ पालदा एकोल समा बनदा है तेई सावन सम्मत सारा सो त्रेट बिकरमीदा दिन आया है जिस दिन ए सारा कारज चल दिया होया नेपरे चले है एकत्तिवा राग जैजा बनती ते होड़ भी रागा विच नामे पाठशाइदी बाणी फिर पोग दे सलोक सारी नामे पाठशाइदी बाणी समेथ और परांथ फिर उस्तोम दामनी ते सलोक महाला पंजवा राग माला लिख के गुरु गुरी बनवाद जी ने स्री गुरु ग्रांत सहीब दे सुरूरपदी संपूरंता कीती है सो ए स्री गुरु ग्रांत सहीब दा संपूरंता दिवस है जदो नामे पाधशाई दी बाणी दे समेत दसम पाधशा जी ने स्री गुरु गरांट साहब दा संपूरन ता उरते संपाधना दा कार्ज कीता है यह उतेई सामन सामन सा तरेट बिकर्मी वाले दिन एक कार्ज संपूरन होया है पावे के नौ महीने रोज शाम दे दिवान विच कथा दे प्रवाद चलेने टे अड़िणत संगतां काथा विच हाजरी पार दियाँ पर बहुत यह संगता ऐसी हैं संद्ज को गुरु के दरशनाली यह उन्दी है कोई दस दिन टिक दाए कोई पंदरा दिन कोई महीना थे फिर संगतां वापस जांदिया ने यो संगतां दा परपूर जोड मेला लगा रहेंदा है सारिया संगतां विचों गुरू की हजूरी विच रैन वाले 48 संग ऐसे संग जना ने एक ओवंकारतों 18-20 तक संपूरन कथा स्री गुरू गोबिन संग सहीब जी दी पवित्तर रसनातों सर्वन कीती गुरू की रसनातों बानी दे अर्थ सुनके गुरू बानी दी महान कथा सुनके ऐसा आत्मिक अनांद बनेया के गुरसक प्यारे विदे मुकत दी अवस्था विच पहुंचे विदे मुकत तों पाव हुंदे के आपने स्रीर तों उपर दी वस्था विच पॉंच जाना बेलकुल दुनिया दे नालो आपना नाता तोड़के ओस अनंद विच ही मसत रहना ऐसी विदे मुकत दी वस्था विच जलो सारी सेंग पॉंचे पाई सहब पाई मनी सिंग जी नो ते बाबा दीप सिंग जी नो सतगरानी बचन कीता तुसी विदे मुक्त नहीं बालके जीवन मुक्त दी अवस्था वीच वेचर ने तुसा प्रविर्ती दे वेचर रहने ते जेड़े अर्थ तुसी साथों पढ़े ने एस प्रम्प्रानू तुसा अगे तोरने गुर्बानी दी शुद संथिया अते गुर्बानी दे अर्था दा परचार एस संगता विच तुसा अगे करना ए तो अड़ी ड्यूटी लगाँ दे हैं हाथ जोड़ गुर सिखा बेंती कीती माराज जदो समाज विच विचरांगे परविर्थी विचरांगे इस बढ़े होई आतमे का अनाद विच कोई फरक ना पवे ता कलगी तर पातशाई ने बक्षिश परे बचन कहे सी तरमदी रखिया हे तै पाई मनी संग जी अड़ा बंद बंद भी क्यों ना कटिया जावे तो अड़े आतमे का अनाद विच रती पर भी फरक नहीं पवेगा बाबा दीब सिंग जी पावे तरमदी रखिया दे वास्ते जांगल अरदेया तो अड़ा सीस भी तरतों जुदा क्यों ना हो जावे तो अड़ा आतमे का अनाद जियों दातियों बढ़े आरवेगा गुरू माराई दे बचना दी पादना कर दिया हो या साथगरू सच्चे पादशाय दे इना दोना गुरू मखा प्यारिया ने ए अर्थ परंपरा जेड़ी सी एगे संबाल ली यों पाई मनी संग ते बाबा दीब संग जी नो आप हुक्म करके तेई साउन वाले दिन ही कलगी तर पादशाय ने ए अर्थां दी जली टकसाल सी ए अरंब कीती दमदमा साहब तो अरंब होई होन करके इसनो दमदमी टकसाल किया जान दै कलगी तर पादशाय जी जदों दमदमा साहब दी तर्ती तों दखन दी तर्ती वाल लंदेड विखे हजूर साहब दे अस्थां ते पहुंचे ने बे शाक कुछ इतिहास कारा ने वरणन कीता है के पाई मनी संग जी बाबा दीब संग जी पंजाब रहे पर पातल लिखता दास दियाने के ए दोनों गुर्मख प्यारेवी साथगरा दे ना ली गए सिन ते जदों आपने जोती जोत समाउन तों तेने देन पहला कटक सुदी दूज सम्मत स्थारा सो पैंठ बे करमी नूं साथगरू गोविन संग साथ ने सरी गुर्णत साथ नो गुर्ता गदी बक्षिश कीती सी ता ओदों पंजाब प्यारेया मेच बाबा दीब संग जी वी शामल संग ते ताबिया चाओर लेके पाई साथ पाई मनी संग जी दी सेवा साथ गुरा लगाई सी गुरू गुरीब नवास चेपा चैले हुकम मताबक पाई साथ पाई मनी संग जी ने सरी अमरत सर हरमंदर साथ जी दा प्रबंद आके संबाले आए बाबा दीब संग जी ने दमदमा साथ दा प्रबंद संबाले आए पाईि मनी संग जी शरी हरम अंधरशम सेवा संभाल कर दे हैं एते अर्थ परंप्रानों अगे तोर दे रहे एस करके उनना तों अगे चलि अर्थ परंप्रानों अमरत सरवाडी टक्साल किया जानदाओ बाबा दीब संग जी ने दम्ढमा सेवा तों एस सेवा की ती दमदमा साहब हेड केंदर होन करके दमदमी टकसाल दे नाम नाल याद कीता जान दे जदो अब डाली दिया फोजाने हर मंदर साहब ते कबजा कीता सी इतिहास संगता जान दियाने के बाबा दीप सिंग जी दमदमा साहब दी तरतीतों चलके आये सं ते अदुती शहादत अम्रत सर विखे पहुँच के आप जी ने प्रापत कीती सी ओदों जथा भी आप जी दे नाल आया बगते संग इथे शहीद होगे सं इथे आके दोहां प्रमप्रावादा आपस विच समेल भी उन्दै दों में संजे ता उरते भी चाल दी है बाबा दीप संग जी तों उपरांत बाबा गुर्बख्ष संग जी इस प्रमप्रा दे इस टकसाल दे मुख जो हन जथे दार चुणे जान दे ने जो के तखत सरी केसगर सहब जी दे जथे दार वी हन ते एक वारी फिर अब दाली चड़के आया जदो हर मंदर सहब दे उपर उसने कैरी हमला कीता सी नेस्तो नाबूद करंदी नियत नाल ती सिंगांदा जथा लेके बाबा गुर्बख्ष संग जी दम दे भी टकसाल दे दूसरे मुखी के इस घर सहब अनदपर सहब दी तरतीतों चलके आयसन ते अब दाली दियां ती हजार फाउजांदा टाकरा कर दियां होयां मैं दाने जग वेच जूज के अदुती शहादित प्रापत कीती सी एसे जांग वेच अबदाली दी फाउज दे चलाए होई एक तोप दे गोड़े दे हरमंदर सहब दी मम्टी ते वजणतों एक एट ऐसी उड़ी सी के उस दी आके अबदाली दे नाकते वज़ी सी एजखम फिर ठीक नहीं होया एसे नसूर नाली अबदाली पापी दी मौत होई सी बाबा गुरबखिस संग जी ने अकाल तक साहब दे पिछले पासे शहादत प्रापत कीती जित्थे उना दी जाद वेच शहीद बाबा गुरबखिस संग बुंगा बनिया होई है सो इस परकार दमदमी टकसाल दे मुखी महा पुरुखा ने अरामतों इकामदी महान सेवा कीती है थोड़ी जई मैं इस दे बारे बेंती करदा चलां समा आपनी चाल चलदा जा रही है साथ संगत जी साथगरू ग्रीब नवाजिदी किरपा दे नाल बाबा गुरबखिस संग दी शहादतों बाद भी एपरंपरा एसे तरह चल दी रही है सारा सिजरा जेडा है मौजूद है लड़ी वार महा पुरुखा दे नाम मौजूद ने वेला आउंदा है सिख राज़ दा शेरे पंजाब महा रणजीत संग जी उना दा राज़ है अकाल ली फूला संग जी अकाल तक साथ दे जते दार हन महा रणजीत संग कोडो कंजरी दा नाच वेखन दी गल्ती हुंदी है ते अकाल तक साथ दे जते दार सिख कौम दिया महान परंप्रामा दी उलंगरा दे दोश हेठां महराजर अनजीत संग दाखला उनना दी अरदास उनना वल्लो कड़ा परशाद दी देग हरम अदर साहब होनवाली सब कासे दे रोक लाद उन्दे ने के इनने सिख परंप्रा दे उल्ट जाके कंजरीदा नाच वेखे है उननों खोश होके कैंठा भी दिता है सिख परंप्रामा दी सिख मरजादा दी उलंगरा कीती है एदी देग हरम अंदर साहब चपरवान नहीं होवेगी और इसे परकार एदा अरवसा जेडा रोज होंदा ओ नहीं होवेगा जदों बाहराजारंजीर से नों पता लगा के ऐना करडा फैसला काउम दे जथेदार ने लेए निमरता तारन करके महराजारंजीर से आके पेश होए सी ते ओस वकत परेदर बार दे वेच काउम दे जथेदार अकली फूला से ची ने महराजारंजीर से नों इमली दे दृखत न बनके कोरडे मारंदी सजा सुनाई सी स्रीयकालतक साहब दे सामने ओ सी इमली दो द्रखत सी प्रतन 84 दे हमले वेले तोपां दे गोड़े अनाल ओ उड़े आए ते ओधी जगा नमात रखत सच्खन वासी महापुरुख संत बाबा ठाकरो संग जिने अपने हथी लगाया सी ओस इतिहासक चिन नो काइम रखन दे वास्ते एजेडी सजा सी महराजा हुंदिया हुया आवी महराजारण जी संग ने प्रवान कीती हाथ जोड़े के कोरणे पामे जिनने मर्जी में नो मार ले जान पर खालसा पंथ में नो बक्ष लवे मेरा गुर चरना तो ने होना तुटे आवी महराजारण जी संग ओस इमली दे द्रखत नो कल वकड़ी पाके खड़े हो गई सी हाथ बंद दिते गए स्रीर बंद दिता गया कोरणे मारं दी तियारी कीती गई ते ओस वक्त कौम दे जथेदर अकाली फूला संग जी ने फिर फैसला सुनाया के महराजे ने जिननी निमरता दिखाई है ए बड़ी कमाल दी है फाज़ादा लहावर्दे तखत दा मालक हुंदिया होयावी अईड़ा वड़ा सिखी सिद्क अईणी वड़ी निमरता स्री अकाल तक साब दी परमुखता नो सिरी हरमंदर साब दी सर्व उचता नो काइम रखे है मालनो के एने सजा पुगत ही लई होने कोरडे नहीं मारे जानेगे खोल दिता गया महराजार अजीद सिंग जीनो बेंती कर लगगा जी कोई सेवा ता ओस वक्ते काली फूला सिंग जीने ए आदेश दिता सी के गुरू के दरबार दी शान नो शौकत दूनी चौनी होनी चाही दी है ए थे सांग मरमर लगए थे गुरू का हरमंदर साब सोने विच मड़े आ जावे ए सेवा तू करनी है साथ बचन क्या बाबा अकाली फूला सिंग जी ले अगे महरा जारंजीत सिंग जी ने होन ए सेवा अरंब होन लगई है ते सेवा दी निगरानी किसनो दिती जावे क्योंके सोना है बड़ी कीमती वस्तू है सो कोई भी वद्दा काटा कर सकत है कोई पूरन हटी जपी तपी पूरन संत महात्मा होवे पामे के अकाली जी दे जीमन वेच एक राई दे क्रोड़ वे हिसे जिनने मी कमी नहीं पर उननों होर जिम्मेवारियां मी बहुत ने ए सेवा किसनों दिती जावे उस वक्त सर्ब सम्तीनल फैसला होया के कलगी तर सच्चे पाच है ए साथ जी नवाज जी होजिए डी टक साल है ओसदे मुहिया न महापुर्ग संत बाबा संत संघ जी सेमे मुहियो ने दम दमी टक साल दे पाई संत संघ जी ए सेवा पांथने ंननों आपणी नगराणी हेठ कराउन दा खिक्म देता महापर्ख पाई साहब पाई संग जी दी निगरानी हेट हुई उना देही सपुत्र पाई गुर्मक संग जी दी निगरानी हेट सोहर मंदर साहब जी दी अमारत ते जेरा अद तक पत्थर लग गया संग मरमर ओ ते प्रकर्मा वेच संग मरमर लाए जान दी सेवा जेडी सी ओ ग्यानी गुर्मक संग जी महाल नीती वान उनना दी निक्रानी हेट सम पूर्ण होई सी ए बड़ा वड़ा साथी कौम दा इतिहास है सेसे तरह ए सेवा पीडी दर पीडी अगे चलू रही है ते ओ समा आउंदा है जिदो दमदमी टक साल दे नामनल पिंडरावाले लफज जोड़ा है साथ संगत जी ग्यारवे मुखी दमदमी टक साल दे महापुर्ख संग जी खालसा पिंडरावाले होई ने पिंडर कला आप जी दा नगर सी सो जेडा पहला फ्रीद कोड जिले विच पैंदासी होन मोगा जिला बन गया मोगे जिले विच आउंदा है एथों दे जामपाल सान महापुर्ख संग जी और दमदमी टक साल दे दसमे मुखी महापुर्ख संग जी मराले वाले आपासों उनना ने गुर्मत दे विद्या परापत कीती सी ब्यानत गुर्मक प्यारे संग बाबा बिशन संग जी कोड़ों पढ़न वाले इनना विच्चों तेन पर मुख होए ते उनना तिनना उपर ही संग बिशन संग जी ने किरपा कीती एक कहान महापुर्क संत बाबा संदर संग जी खाल साप पिंडरावाले जनानु ए अर्थ प्रमपरादी सेवा संत बाबा बिशन संग जी अगे बखशी कि ए सेवा तुसां अगे लबाउनी है दूसरे हन दमदमीटक साल वेच विद्या पढ़न वाले संत बाबा बिशन संग दे शेश परमसतकार जोग सच खंडवासी महापुर्क संत बाबा प्रेम संग जी सो बेगो आल वाले जनानु मराले वाले भी क्या जान दै संत बाबा बिशन संग दे शेश सान उनना नो भी बाबा बिशन संग जी ने हुकम कीता के तुसां आपने अलाके वेच दौबेदे वेच फिर के गुर्मत दा परचार करने वद तो वद सेवा न बौनी है तीसरे गुर्मक स्यारे प्यारे संग बाबा पाग सिंग जी उना नू ए हुकम होया के तुसां एथे मुराले नगर विखे रहे के एथों दे मुख स्थान दी सेवा संभालनी है ते गुर्मत दा परचार करने संथ बाबा पाग सिंग जी ठटे टिबे वाले सो यह उना तिन्ना गुर्मका पे आ रहे हैं ते बक्षश होई जेड़ी टकसाल दी दस्तार सी और संथ बाबा सुंदर संग जी दे स्पूर्द कीती गई संथ सुंदर संग जी ने आपने नगर पे न्रकलानू दमदमी टकसाल दा मुख के इंदर बनाया ते एथों तोलके कौल हिंदुस्तान वेच विचर के गुर्मत दा परचार करना अरंबिया ते एही समा सी तक्रीबन तक्रीबन उन्नी सो वी एकी बाई दा जदों के उदासी महंतां विचों कोजक दे जीवन वेच ग्रावट आ जानतों उनना दे कोड़ों गुर्ता मादा परबंद अजाद कराउन वास्ते पंथ ने जदो जाद कीती गुर्दवारा परबंद सुदार लेर चली उस लेर विच संत बाबा सुंदर संग जी खालसा पिंडरा वालिया ने बहुत वड़ा जोगदान पाया कौम दे सियासी अगू अगवाई कर रहे सान ते तारमक ताउरते एस सारी महिमदी अगवाई संत संदर संग जी खालसा पिंडरा वालिया ने कीती सी नगर नगर पेंड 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 शैर शैर दीवान से जाके खलो के वाजे ते तारना पड़के महापरख कीरतन करिया कर दे जो शेलिया तारना गुरबाणी विच्छों पड़ दे ते नाल ही सिक संगतानू आपने फरजा प्रती सुचेत भी कर दे ते एउ नाल दी नाल जो अंगरेज हकूमत उना महंता दी पेठ पूर दी सी ओस दे रोस वजो पंथने कालियां दस्तारा सजाके जथे पेजन दाव निरना लेा सी क्राहे चारे जांदे दस्तारा रंगियां जांदियां हमड़न शका के नमें संग सजा के कारियां दस्तारा सजा के कव्दे मौरचियां विछ उनऔ संगा नु सांत जी पेज दे रहे जदों जैतों दा मौरचा लगगए ओदों खोद Scottish संथ संदर संग जी ने भी गृफतारी देइंड दी तियारी कीती ते जदों कौम दे लीडरा नो पता लगा सरदार तेजा सेंग जी समुंदरी होरा ने सुने हाँ पे जया के माँ परुखो कौम दी लीडर शपता सरकार ने फटके जिला विच ड़क दिती है जे तुसी वी जेल दे अंदर चले गए ता सनु जेला विचों बार काउन कड़ावेगा तुसी गृफतारी ना देओ तुसी बार रहके मोर्चे दी अगवाई करो पंथ दा ए बचन मन्या महा पुर्खाने आप गृफतारी देन दा आप जिने विचार ते आगया पर जथे दे सिंग गृफतारी वास्ते मोर्चे विच पेजे सं ते यो होर भी मुक्त सरसाइब दा मोर्चा ओवी फटे करके पंथ दी चोड़ी विच पाया आप जी दियां जो शेलियां तकरीरां तो अंग्रेज हकूमत काफी खफा होई और थापर थाए आप जी ने गृफतार करन दे वास्ते केरे भी पाय जान दे रहे पर तापते जी यह नासी के अगां आके हाथ पाउंड दी कोई हिम्मत नहीं कर सकेया ओ जी ठोस्ते निगर सेवा याप जी ने संबाली है ओस करके समुचे पंथ विच आप जी दा नाम काफी प्रसिद होया क्योंके पिंडर कलांदे जामपल सन वसनीक सन पिंडर कलांदे विच ही आप जी ने दमदमी टकसाल दा मुख केंदर बनाया सी एस करके आप जी संत पिंडरावाले दे नामना जगत विच प्रसिद होया सिख जगत विच संत सुंदर संग जी खाल सा पिंडरावाले चड़ दी जवानी दी आप जी दी अवस्था सी और बहुत वड़ी महान अदे आतमे कवस्था दे आप जी तारनी सन काउम दिया महान सेवावा ने बंदिया होया अर्थ प्रमप्रा नों अगे तोड़ दिया होया लुझे आने दे नेरे बोपाराई नगर विखे आप जी ने ए सेवा आप जी कोडों विद्या प्रापत कर रहे अखाडा नगर दे वस्दीक महापरक संत ग्याननी पुर्मत दा ऐसा पारी परचार कीता के जिसली आज तक कोई मिसाल ने मिल दी। आपने जीवन दे विच जदों तो उना ने सेवा संभाली। पहला स्रीग्रु ग्रांथ सहीब जी दियां लगातार सो चार कथा बोपाराय विखे रह के उना ने कीतियां। स्रीग्रु ग्रांथ सहीब जी दियां संपूर्ण कथा, अराम करनी कथा, सारी कथा दा पोग पौना फिर अगली वार फिर अराम कर देनी। यों चार कथा ओना ने बोपाराय रह के कीतियां। पंजवी कथा मैं ते पेंड़तों आपजी ने अराम कीती जिती आज काल दाम दे मीटक साल दा हेड़ कौर्टर है। ते यों फिर गुर्मता परचार कर दियां कुल हिंदोस्तान पारवेच विचर के आपने जीवन दे अंतले पाल तक सताई वार स्री गुरू गरान्त साहब दी कथा समुचियां संकतानू आप जी ने सरवन कराई। पंजवार स्री दसम गरंथ साहब जी दी कथा सरवन कराई पंजवार स्री गुरपरताब सूर्ज गरंथ जो इतियासदा गरंथ है तकरीबन पंजवार ऐस दी सम पूरन कथा संकतानू सरवन कराई एक कथा पंथ परकाश दी और ऐसे परकार होड़ भी गरंथा जो इतियास का गरंथा हन पाई साह पाई गुर्दास जी दियां वारा दी एक कथा पाई गुर्दास जी दे कबिता दी कथा पाई नांदलाल जी दियां घजला दी कथा यो बड़ा वड़ा परचार ओना महा पुरुखा ने अपने जीवन दे समय विच कीता और फिर अगों जेडी दमदमी टकसाल दी दस्तार सी ए पटना साहिब तखती पुवितर तरती ते कलगी तरपाद शायदा तिनसो साला प्रकाश दिहाडा मनों दिया होया जो आप जीनू सरोपाव तखत साहिब वलनों प्रापत होया सी ओही सरोपाव अगां संत करतार संग्ज दे सीश्टे से जांदया होया बचन कारदता सी के अगों तो ए सेवा संत करतार संग्जी संभाल दनगे सो पंजास साल पहला आज तो पंद्रा हार वाले देन अठाई जून उन्नी सव अनतर इस वीनू मैं ते पेंट विखे ही बाबा पान संग्जी दे कारे मां प्रुक संत के अन्नी गुरुबचन संग्ज दा अकाल चलाना होया ओदो एथे कथा चल रही सी वेस पेंट दे वेच्ची ते वखों वखरे करामिच सारे जथे दे सिंगां दे यासन संग्ज तकरीबन डेर दोसों सिंगां दा जथा नाल होया करदा सी मैं ते नगर विखे आप जी दा अकाल चलाना होया आप जी दे बचन दे मताबक आप जी दे पवित्तर स्रीर दा अंतम संसकार गुर्दवारा पतालपुरी कीरत पर सही विखे कीता गया ते अगाँ आप जी दे बचन दे मताबक जो अगली सेवा सी ये संत करतार संग जी खाल सा पिंट्राँ वाले ने ने बवनी अड़म कीती पामे के अपने आप लोई वरोद भी कीता गया बढ़ियां मुश्कलावी पेश आईयां पर एक कलगी तरजी दा ओट आसरा लेके महापुर्खा ने ऐस सेवा नू अगे तो रिया मैं ते जेस कारविच बपू पान संग जी दे कारविच महापुर्खा दा अकाल चलाणा होया सी उना ने ओ कारविच सेवा विच जथे नू सपुर्द कर देता आसे पासे ले कुछ होड करा दी जमीन खरीद के उना नू पासे जमीन देके ते नवे कार उना नू बढ़वा के देके ओथे महापुर्खा ने खुला मैदान त्यार करवाया शपड़नों ही पूरिया ते यो गुरद्वारा गुरदर्शन प्रकाश जो अजोका दमदमी टकसाल दा हेड़ कौर्टर है इस दी नी रखी सी सो साथ संगजी अकतूबर मी ने विच मापुर्खा ने एक कार उराम कीता यो डमदमी टकसाल दा मुखस्थान मैटे विखे बड़ाया नाल दी नाल गुर्बत प्रचार दे कारज भी चाल दे रहे स्रीग्रू गरंथ साथ सचे पाच याई दी कथा दी प्रम्परा भी पहली प्रम्परा दी तरह चाल दी रहे हिंदोस्तान पर विचर के नकली दे तारी गुरू डम दे वल्लों मी कौम दे समने आया चुनातिया दा महा प्रक्सांत करतार संग जी ने बड़ी दृता देना दाट के टाकरा की ता सो साथ संगत जी ओस समें तकरीबन ऐच उत्र पंजितर शेतर दा समासी सानदा उन्नी सो पंजितर दा जदों के हिंदोस तानवेच एमर जनसी लगी होई सी कोई चार पंज वेकती भी कठे हो के कोई जलसा जलूस नहीं सी कर सकते ओधर दूसरे पासे अबादी कंट्रोल दे नाम हेठा पंजाब दी तरती ते हकुमत दा कैर वापर रहा सी अन्याहे नौजवाना नूँ पकड़ पकड़ के योना दी नस बंदी कीती जा रही सी यो सेख काउम दी नसल कुशी दा पैड़ा कार्ज कीता जा रहा सी माँ पुर्खा ने एस कार्ज दे वरुद वी जोरदार अवाज बलांद कीती और एमरजनसी दे हुकमा दी परवाणा करदे होया पंजाब दे कोने कोने विचो नामे पात्षा जी दा तिनसो साला शिह दी दे हाड़ा मनाँ दे हा बड़े बड़े वड़े नगर की इतन कीते ते नाल दी नाल ही जो नकली गुरु डम जो आपने आपनो संत नरंकारी मंडल वाले कहूंदे ने खालसा पंथ ने इना नू नरकतार यादा नाम देता है उना दावी डाटके टक रातीता उना दावी वरोध कीता कौन है जो सरी गुरु गरंत साहब जी दी सर्व उचता नू चैलेंज करे ते आपने आपनो गुरु अखवाणदा दावा करे यो संत करतार संग जी ने काउम विच बड़ी वड़ी जागरती लेके यांदी अगले मुखी संत जर्नेल संग जी खालसा ने काउमदा जो संग अरश लड़िया उस संग रशदी अरंबता उस दी पिठ पूमी महाप्रुक संत करतार संग जी खालसा जी ने तियार कीती सी बड़े बचनने संगतां विच कारनवाले सनाउनवाले अगले दिना विच संध करतार संजी दी बरसी मनोंदिया होया मैं उसंगतान आल संजे करन दा जतन करांगा कल तेन अगस्त दा देन नंगी है आज तो बतारी साल पहला तेन अगस्त वाले देन सेखे ते आस विच ते दमदमी टक साल दे इतिहास विच एक बहुत वड़ी दुख दाई कटना वापरी हम अचल परदेश नू जाना सी गुर्मत पर चार वास्ते इस तो पहला दिवान साजरे सान मलसीहा नगर जो जलंदर जले विच है नकोदर दे नजदीक ते इस तो अगस्त सोलन जो हम अचल परदेश दा शैर है ओथे गुर्मत पर चार वास्ते जाना सी कार राही महापरख ओदर नू रवाना होए मलसीहा तो सोलन नू कुझ मी पहर जा सी लदे आने तो कुझ पिछे ही सन जदो कुझ कार न ऐसा बढ़िया के कार जेडी सी ओडराइवर दे कंट्रोल तो बार होई ते जी विच जान दी होई कार एक द्रखत विच जावजी सी सो यो महापरख बारी दे नाल पिछली सीरते बैठे सी संत करतार संग जी बड़ा प्यानेक एकसीडेंट होया जी दे नाल आप जी दी पुड़पड़ी भी पाट गई सी ते एयों साथ पसलियां खब्रे पासे दियां टोट गई या सान कुछ भी होशी दा आलम पारू होया तुरत ही लुदे आने दे सी एमसी हस्पिताल विच लजाया गया जिन्नों ओदों में सब्राउन हस्पिताल कई दे सान तेरा देन महां पुरख ओथे दाखल रहे सान ते तेरा देना दे बाद पादरों दी संग्रांद वाले देन उननी सो सतत्तर इसवी नो अकाल चलाना कर गई सी सो तेन अगस्त नो कल दे देन ए आज तों बताली साल पहला सतत्तर इसवी विच एकसीडेंट होया सी ए सारिया जेडिया वारता ने अगले दिना विच पादरों दी संग्रांद ते मा पुरखा दी अपां बरसी मनाउनी है उदों मी दास इते हाजरी परेगा उदों बेंतिया करांगा तेहोन जदों संत करतार संग्जी खाल सा पिंडरा वाले अकाल चलाना कर गए उस तों उपरांत दम्दमी टकसाल दा अगला मुखी चोनन दी कवाइद अरांब होई पामे के होरवी सीनियर संग जथे दे विच सान कोई किसे बारे कोई किसे बारे अपने विचार दे रिया सी पार ओस वेले जथे विच साब तों सीनियर जिना नू महापुरक संत क्यानी गुरबचल संग्जी खाल सा जीने विशेश किरपा दे नाल निवाजिया जिना बारे संत करतार संग्जी ने मी लखा दे एकाट वेच गुरदवारा बीड बाबा बुड़ा साथ विखे बचन कैसी के जे मेरे स्रीर नल कोई पाना वापर जावे ता सेवा दी अगली जिम्मेवारी बाबा ठाकर संग्जी दी होवेगी ओ चौन आप सेवा समादन ओ चौन किसे नो दे देन सो ए मापरखा दे बचना दे मताबक समुच्चा जथा मापरख बाबा ठाकर संग्जी वाले वेखरिया सी के बाबा जी की फैसला कर देने मापरख संथ बाबा ठाकर संग्जी दी दूर द्रिश्टी ने ओस वकत एक ऐसा ही रा कौम दी चोड़ी विच पाया जिस दी तांक कोल दुनिया दे विच पायी पाव के होड सार्यानों दरकनार करके होड द्रिश्टी नो पासे शटके मापरख संथ बाबा ठाकर संग्जी खालसा जी ने दो टूक फैसला दिता के संगो पाई साथ पाई जर्नायल संग जी अभी आसी रोड़ियां वाले ओ ए सेवा निबालन गे ते निबाउन गे होड किसे कोलों ए सेवा नी संबाल दी जानी पावे के ओस वकत संथ जर्नायल संग जी जनानों पाई जर्नायल संग अभी आसी कहा के संगत सारे सिंग सतकार कर दे संग उनना ने सेवा संभालन तो इनकार भी कीता पर याखर बाबा जी दे बचना मूरे सीष्च का उना पिया समुच्चे जथे ने बाबा जी दे बचन दी प्रोड़ता कीती ते इस दी पादटा कीती सीश चुकाया महापुरुक संत बाबा ठाकरु संग जी खालसा जी ने आपने हधी जधे बंदी दे परबापंद दी दिस्तार दी सिहिते सजाई ते यह संत ग्यानी जर्णाही खालसा पिंट रावा ले दमदमी टकसाल दे चौदवे मुखी बने ते जो सेवा उना कामदी कीती जिमें प्रतन इतिहास नो दोहरा के दिखाया ओ किसे जान कारीदा महताज नहीं ओ सरबत संकता दे समने जोन चुरा सीदा दुखदाई कलू कारा वापरिया ओ दे तो प्रांत महापरुख संत करतार संग्जी दे बचना मताबक दमदमी टकसाल दी सेवा नू महापरुख संत बाबा ठाकुर संग्जी खाल साइने संभाले या जना दी रहनमाई हेट दासनों भी गुर्मत विद्या दे दो अखर पढ़न दा सुपाग प्राप्त होया है सो उन्हा महापरुखा ने जित थे शहीद परवारा दी सामसबाल कीती जेला विच बंद सिंगा दे परवारा दी ते सिंगा दी सार लई बहुत वड़ा सहारा उन्हा परवारानों दिता ओथे गुर्मत परचार दे विच भी कोई कमी कोई कसर बाकी नहीं शड़ी कुल हिंदुस्तान विच विचर के हिंदुस्तान को बार इन्हा देशा विचर के भी बिर दी आजू होन दे बावजूद भी जो गुर्मतना परचार महापुर्ख बाबा ठाकरु संग ने कीता ते करवाया ओ अपनी मिसाल आप है लफजा मिच ओसदा वरनन नहीं हो सकत बढ़ियां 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 पारी पंथक से वावा महापुर्ख ने नबाईयाने और यू ए पारी से वावा ने बहुंदियां होया चौवी दिसंबर दो हजार चार नू सो महापुर्ख संग बाबा ठाकरु संग जिला अकाल चलाना होया उस्तों उपरंत जथे ने सर्व समती नाल मजूदा मुखी महापुर्ख संग जी खाल साजी सो दम्दमी टकसाल दे मुखी वजों चोन कीती जो गुरू की किरपानल ऐसे वावा अजदे सामे विच नबा रहे ने पामे के निदकादे वल्लों उनना दी शवी नो खराब करनदा बड़ा कोजा जितन कीता गया है बहुत ज्यादा सो शोशल मीडिये ते चुटा पर चार कीता जानदा है पर असलियत कोजो हो रहे है शोशल मीडिया जे रहा कोजो हो दिखा रहे है असलियत कोजो हो रहे है एजे आप जी खुद ओते जाके तको ता आप जी महसूस करोगे सब ना नू पता लगेगा बड़े बड़े वड़े पंथक कारज महा प्रुखां कीते ने अगामी जारी हन सो साथ गुरू जी किरपा करन ऐसे तरह आपनी साथ जी नवाजी दामदमी टक साल दे सीशते मेर परयाहाथ रखन लंबेरा इतिहास कोज कपला दे विच ही आप जी दे सनम खरखन दे दास ने एक निमानी जी कोशिश कीती है यतन कीती है सो साथ संगत जी आज आपा साथ गुरू स्री गुरू गरंत साहब दे संपूरंता दिवस दे से दिहाडे नू समरपत क्योंके अगले दिना विच तेही साउंड़ा जीड़ा देना है इस साथ तरीक नू आ रहे है सो इस करके ए दिहाड़ा अजदा जीड़ा दिवान है ओस महान दिहाडे नू समरपत कीता गया है जस कारज वास्ते कल गी तर पाध्शाई ने दमदमीट क साल दी सरजना कीती है ओ है मेरी पीरिरे सबा्वतनू काईम रखना शास्तर ते शास्तर हर पक तो काम दी सेवा करनी जेड़ा पर मुख है ओजास्तर दा पक है ओ पीरी दा पक है ओ स्रीगरु गरंत सहीब जी दी उत्म विचारता रानू पर चारंदा पाख है ते ऐसे पाखनू मुख रखके दमदमी टकसाल सेवान बहुंदी आई है जदो ऐसे पाखनू समेदियां हमकों मतामलों उन्दकसान पहुंचाउन दा जतन कीता गिया है ता ओदो नाल दी नाल शश्चतर दा पक जीड़ा है ओसनू मी दमदमी टकसाल ने पर मुख रखे है एही वार वार गरु कियां संकता दे चरणा विच बेंती है आपां स्रीगरु गरंत सहीब सचे पाखचाई दे लड़ लगीए गरु गरीब नवाज जी दी विचार तारा दे आपां तारनी बणी है कलगी तर पाथचाई दा बक्षश की ता खंडे बाटे दा अम्रत शकी है एकको एक जुगो जुग अटाल स्रीगरु गरंत सहीब ते निश्चा रखी है होर किसे दिवालेश वाले किसे मंदर कदे किसे मड़ी मसीत गुर सखने किसे दी मानता नी करनी होर किते नी जाना केवल जुगो जुग अटाल स्रीगरु गरंत सहीब ती पावन हजूरी विच आउना है ते गुरु ग्रंत साथ सच्चे पाच्छा थे ही आपना अडोल निष्चा रखना है ए जिरा पुवित्र दिहारा है सानू संदेश दे रहे है बाकी बेंतियां अगले दिवाना वेच आज दी इनी हाजरी परवान करनी और सार या वीचारा करदेआं हों या पुला चुकां दीख supply मना बख्षष करनी गुरु किया साजियां निवाजियां समुचीयां संचता दा जिनाने बड़े प्रेमनल हाजरी पर ही है ते गुरु किया वीचारां गुर इतिहास दियां वीचारां सरवन कीती है दास समुच्ची दमदमी टकसाल वलों तह दिलों तनवादी है एसे तरह सद्गुरु जी किरपा करन संगतां ते बक्षश परया मेर परया हाथ सीज़ते रखन आपनी किरपा बनाई रखन संगतां मेंच एक ता इतफाक परस पर प्यार दी पावना कायम रहे काउम दी सदा सदा वास्ते चड़ दी कला होवे एक गुर चरना मेंच अरबास बेंती है इन्नी हाज दी परवाद करनी पुला चुका दी खिमा बक्षनी वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फत्हे रामकली महला तीजा अनन्द एक ओवंकार सथगुर परसाद अनन्द पाया मेरी माई सथगुरु मैं पाया सथगुर ता पाया सहज सेती मनवजिया वादा आया रागरतन परवार परिया सबद गामने आया सबदो तांगाव हो हरी केरा मन जनी वसाया कहे नानक अनन्द हो आसात गुरू मैं पाया ए मन मेरिया तू सदा रहो हर नले हर नाल रहो तू मन मेरे दूख सब विसारना अंगी कारोह करे तेरा कार्ज सब सुवारना सबना गल्ला समरत सुवामी सो क्यो मन हो विसारे कहे नानक मन मेरे सदा रहो हर नले साच्चे साहिबा कैना ही करते रहे करता ते रहे सब किश है जिस देह सुपावाई सदा सिफ्त सलाह तेरी नाम मनवसावाई नाम जिनका मनवसे आवाजे सब दकनेरे कहना नक सच्चे साहिब कैना ही करते रहे साच्चा नाम मेरा यादारो साच नाम यादार मेरा जन पुखा सब गवाईया करसांत सोखमान आई वसे जन इच्छा सब पुजाईया सदा कुरबान कीता गुरू विट हो जिस दियाई हिवडे आईया कहा नान क सुन हो सुनत हो सबद तरहो पे आरो साचा नाम मेरा आदारो वाजे पांच सबद तित करस पागया करस पागया सबद वाजे कलाजे तकर पारिया पांच दूद तो दवास कीते काल कंटक मारया तुर करम पाया तुद जन कर से नाम हर के लागे कहा नान क तह सुख हो आतित कर अधाद वाजे आनद सुन होंवड पागी हो सगल मनोर्थ पूरे पार ब्रहम प्रभ पाया उत्रे सगल विसूरे दूख रोग संताप उत्रे सुनी सच्ची बाणी संत साजन पै सरसे पूरे गुरते जाणी सुनते पुनीत कहते पवेत साथ गुर रहया पार पूरे बिनवांत नानक गुर चरण लागे वाज्य अनहद तूरे सलोग पवन गुरु पाणी पिता माता तर्तमहत दिवसरात दोईदाई दाया खेले सगल जगत चंगे आया बुरे आया वाचे तरमह दूर करमी आपो आपनी के निड के दूर जनी नाम ते आया गय मसकत काल नानक ते मुख युजले केती शुटी नाल वाहि गुरु जी का खाल सा वाहि गुरु जी की फत है उठा करे तूम